यूँ तो क्रिकेट को ज़्यादतर लोग बल्ले बाजों का खेल कहते हैं लेकिन कुछ बोलर्स ऐसे भी हुए हैं जिन्होंने अपने हुनर से बड़े बड़े बल्ले बाजों के दिलों में खोफ पैदा कर दिया था आज NMF News आपको वर्ल्ड क्रिकेट के ऐसे ही दस खतरनाक बोलर्स के बारे में बता रहा है शोन पोलक 1995 में डेब्यू करने वाले पोलक ने वंड़े ही नहीं टेस्ट में भी अपनी घातक बॉलिंग से बैट्समैन के पसीने छुड़ाए हैं उन्होंने सिर्फ 108 टेस्ट मैचों में 421 विकेट चटकाए हैं इसके अलावा वे वंड़े और टेस्ट में 33,000 से ज़्यादा रन बना चुके हैं पोलक ने 2008 में सन्यास ले लिया था सनथ जैसूर्या आप इस नाम को इस लिष्ट में देख कर हैरान हो जाएंगे क्योंकि सनथ जैसूर्या अपनी आक्रामाग बल्लेबाजी के लिए जाने जाते थे लेकिन सनथ जैसूर्या के क्रिकेट करियर की शुरुआत बतोर गेनबाज ही हुई थी जैसूर्या ने कुल 445 मैच खेले और 323 विकेट अपने नाम किए अनिल कुम्बले भारत के महानतम गेनबाजो में से एक अनिल कुम्बले भी इस लिष्ट में शुमार है कुम्बले ने कुल 271 मैचों में 337 विकेट लिये हैं जिसमें सबसे शानदार प्रदर्शन उन्होंने किया था साल 1993 के हीरो कप में जहां उन्होंने वेस्ट इंडीज के खिलाफ महस 12 रंदे कर 6 विकेट अपने नाम किये थे ब्रेटली औस्ट्रेलिया के इस तेज गेनबाज को भला कैसे बुलाया जा सकता है अपनी रफ्तार से शोबेक्तर को भी टककर देने वाले ब्रेटली का खोफ बल्ले बाजों में काफी जादा था ब्रेटली ने 12 साल क्रिकेट खेला इस दोरान उन्होंने 221 मैचों में 300 सिविकेट लिए जिनमें उनका बेश्ट रहा 22 रंओ पर 5 विकेट जेंटलमें स्विंग के महारती इनकी बॉलिंग को समान देते थे सचिन तेंदुलकर जैसे महान बल्ले बाज भी मेग्रा ने अपने 14 साल के करियर में 200 मैच खेले और कुल 381 विकेट लिए जिसमें उनका बेश्ट था 15 रंओ पर 7 विकेट शाहिदा फ्रीदी आखिर ऐसा कौन सा क्रिकेट फैन होगा जो बूम बूम अफ्रीदी को ना जानता हो अपनी विसफोटक बल्ले बाजी से सबको अपना मुरीद बना लेने वाले शाहिद को इस लिष्ट में देखकर आप हैरान हो सकते हैं लेकिन शाहिदा फ्रीदी के करियर की शुरुआत भी बतोर गेन बाजी हुई थी शाहिद ने 398 मैचों में 395 विकेट अपने नाम किये जिसमें उनका बेस्ट स्कोर रहा 12 रनों पर 7 विकेट कभी श्रिलंकाई गेनबाजी का केंदर रहे चामिनडा वास को अगर अपने जमाने का बेस्ट स्विंग गेनबाज कहा जाए तो गलत नहीं होगा 322 मैचों में 400 विकेट लेने वाले चामिनडा वास के वर्ल्ड कप 2003 के बांगलादेश के खिलाफ किये गए स्पेल को कौन भूल सकता है जिसमें उन्होंने महज 19 रन देकर 8 विकेट लिये थे जिसमें पहले ही योवर में ली गई है ट्रिक भी शामिल है वकार योनिस स्विंग के बादशाह योरकर के उस्तार वकार योनिस उस खतरनाक पाकिस्तानी तिकडी के एक मेंबर है जिसमें वसी मकरम और शोय बकतर जैसे दिगज गेनबाद शामिल थे 262 मैचों में 416 विकेट लेने वाले वकार का बेस्ट स्कोर है 36 रन पर 7 विकेट वसी मकरम स्विंग के सुल्तान पाकिस्तान की बोलिंग की शान जिहां इतना जादा है वसी मकरम का नाम एक ऐसा गेनबाद जिसकी योरकर को कोई भी बले बाज अच्छे से नहीं समझ सका 356 मैचों में 502 विकेट लेने वाले वसी मकरम का बेस्ट स्कोर है 15 रनों पर 5 विकेट मुथाया मुर्ली धरन ओफ स्पिन के लेजेंड मुथाया मुर्ली धरन खतरनाग गेनबाजों की हमारी लिष्ट के नमबर एक गेनबाज यू तो मुर्ली धरन अब रिटायर हो चुके हैं लेकिन उनके रिकोर्ट्स देखकर कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि आने वाले 20-25 सालों तक इन रिकोर्ट्स को कोई नहीं तोड़ पाएगा मुर्ली धरन ने साड़े 300 मैचों में 534 विकेट अपने नाम किये हैं जिसमें उनका बेस्ट स्कोर है 30 रन देकर 7 विकेट लेना न्यूज एक्सप्रेस की रिपोर्ट हुआ है झाल